इन दिनों साइबर क्राइम की खबरें खोब आ रही हैं। साइबर ठक कहीं फरजी आप के जरीए लोगों को लोन का जहासा देकर ठकी कर रहे हैं। तो कहीं फरजी विग्यापनों के जरीए नौकरी का लालच देकर ठक रहे हैं। दरसल ये प्राधी ऐसे लोगों की तलाश में रहते हैं जो जरूरत मन्द हैं। बहरहाल इन हालातों की बीच सोशल मीडिया पर नटराज पेंसिल के नाम पर एक मेसेज वाइरल हो रहा है। जुसमें दावा किया जा रहा है कि कंपनी वर्क फ्रॉम होम जॉब दे रही है। इसके लिए बस कुछ पैसे जमा करके जोइनिंग कार्ड राप्त किया जा सकता है। एक फेस्बुक यूजर ने 30 नवंबर को ऐसा है कोस्ट शेर किया। इसमें लिखा था कि हिंदुस्तान नटराज पैंसिल पैकिंग वर्क फ्रॉम होम जॉब्स घर पर करने का लेडीज एंड पुरुष सभी के लिए जॉब अवेलेबल। आल इंडिया जॉब कमपनी 30,000 रुपए सलरी देती है और 15,000 एडवांस मटेरियल के साथ मिलेगा। कमपनी का कॉलिंग नंबर 829-33-50-972, कमपनी का वाट्सप नंबर 829-33-50-972, जॉइनिंग कार्ड चार्ज 620 रुपए। नट्राज पेंसिल एक जानावाना ब्रांड है और इस तरह की कमपनियों में चीजें एक तैम आनक के अधार पर होती है। ऐसे लिए हमारे सामने सवाल ये था कि नट्राज पेंसिल इस तरह से जॉब आफर क्यों करेगा। क्योंकि बड़ी कमपनिया कभी भी ऐसे विग्यापन नहीं देती है। लिहाजा हमने इस पोस्ट की परताल करने की सूची। वारल पोस्ट की परताल के लिए हमने शेयर किया जा रहे है विग्यापन की स्कैनिंग की तो यहां जिस तरह के भाशा और अशुद्धी है उससे पहली नजर में है विग्यापन फरजी नजर आ रहा था। फिर बीस की पक्के पड़ताल के लिए हमने वाइरल पोस्ट की पड़ताल जारी रखे इस पोस्ट से जुड़े संबंधित कीवर्ट के सरीए गूगल ओपन सर्च करने पर हमें कई न्यूज वेबसाइट पर नटराज पेंसिल के नाम पर धोखा धड़ी की खबरें मिली एक लोगपरिय हिंदी दैने का अखबार में एक जनवरी 2022 को छपी एक रपोर्ट में इस विग्यापन को भी शामिल किया गया है और इस ते जुड़ी ठगी की कहानी बताते हुए पाचकों को आगाह किया गया है कि अगर पेस्बुक पर वर्क फ्रॉम होम का विग्यापना रहा है और कुछ घंटे की कमाई के हजारों रुपाई देने का लालच है तो सतर के रहना चाहिए ये आनलाइन ठगी की कोशिश देकर ठगों ने एक युवती से 96,349 रुपे ठग लिए हमारी परताल में ये साफ हो गया था कि नट्राज पेंसिल के नाम पर वाइरल हो रहा विग्यापन परजी है कमपनी की ओर से असा कोई विग्यापन जारी नहीं किया गया कमपनी ने अपने वेबसाइट पर भी इस बाइरल पोस्ट आपको साफधान करने वाला है इस बात को समझना जरूरी है कि कमपनिया इस प्रकार से मैसेज पोस्ट नहीं करती है इसलिए अगर ऐसा मैसेज आपको अकर्शित करें तो सबसे पहले संबंधित कमपनी की वेबसाइट और उनके सोशल मीडिया हैंडल को ज झाल झाल झाल